नमस्कार दोस्तों, 18 जुलाई 2021 के daily the Hindu current affairs discussion में, अभी इसमें द हिंदू का ही नहीं, इंडियन एक्सप्रेस का, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो का, इन सबके Current Affairs में इंक्लूड करता हूँ। और देख, मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, बहुत सारे लोग ये बोलते हैं सर कि द हिंदू का Current Affairs है या द इंडियन एक्सप्रेस से Current Affairs है। देखिए, मैं आपको एक चीज़ बता दूं, Current Affairs सब में एक ही छपता है। पीआईबी में जो सरकारी पॉलिसीज होती हैं उसी के एनालिसिस अलग अलग अखबार में छपते हैं। तो चाहे लाइव इवेंट हो, चाहे द प्रिंट हो, चाहे द वायर हो, इंडियन एक्सप्रेस हो, हिंदू हो, टाइम्स ऑफ इंडिया हो, न्यूज़ एक ही होती है, बस प्रेजेंटेशन का तरीका अच्छा होता है। तो जो बेस्ट प्रेजेंटेशन का तरीका द, द हिंदू का होता है, तो मैं ज़्यादातर न्यूज़ द हिंदू से उठाता हूँ, ठीक है। कोई अलग न्यूज़ अगर इंडियन एक्सप्रेस या पीआईबी में नजर आ गई तो वहाँ से उठाता हूँ। इसीलिए ये सब सवाल मत पूछिए कि कहाँ के Current Affairs है, Current Affairs हर जगह के एक ही होते हैं। हाँ, वो अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे कोई एक Current Affairs दो दिन पहले डिस्कस हो गया या कहीं पे दो दिन बाद डिस्कस हो गया, इसलिए आपको अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे अलग अलग न्यूज़ दिख जाती है, न्यूज़ एक ही होती है। Got my point? चलिए शुरू करते हैं। पहला आर्टिकल, Uttar Pradesh cancels Kanwar Yatra. तो भाई फाइनली Uttar Pradesh की सरकार ने Kanwar Yatra को इस साल भी कैंसिल कर दिया है। पहले इन्होंने डिसीजन लिया था कि हम Kanwar Yatra करवाएंगे, बाद में Supreme Court ने उनको फटकार लगाई। Supreme Court ने सुमोटो कॉग्निजेंस लिया इस बात का कि भाई third wave of the pandemic आने के चांसेस हैं। उत्तराखंड की सरकार ऑलरेडी इसको कैंसिल कर चुकी है, तो Uttar Pradesh की सरकार ये जो करवा रही है ये सही नहीं है। तो ये जो 100% फिजिकल Kanwar Yatra कराने की बात की जा रही है तो हो नहीं पाएगा। तो Supreme Court ने Uttar Pradesh को एक मौका दिया 19 जुलाई तक का कि भाई डिसाइड करो, बताओ कि कैसे Kanwar Yatra कराओगे, क्या कराओगे, और फिर हम 19 जुलाई को अपना डिसीजन लेंगे, डिसीजन लेंगे। Uttar Pradesh की सरकार को समझ में आ गया था कि भाई देखो अब यहाँ पे इस Kanwar Yatra को करवाएंगे तो कल की डेट में Supreme Court इसको रद्द कर सकता है और केंद्र सरकार की तरफ से भी स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस आ चुके हैं। तो अभी के लिए Kanwar Yatra हो गई बैन। कुंभ मेला में जो हुआ था वो Kanwar Yatra में फॉर्चुनेटली अब नहीं होगा। यात्रा 25 जुलाई से शुरू होनी थी, ठीक है, उत्तराखंड की सरकार ने बंद कर दी है यहाँ पे, अब Uttar Pradesh ने भी इसको कैंसिल कर दिया है। Kanwar Yatra के बारे में अगर आप और जानना चाहते हैं तो ये वीडियो मैंने बना रखी, COVID19 versus right to life, what is Kanwar Yatra. इसका लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप इस पर्टिकुलर वीडियो को देख लीजिए जाके। अगर आप बहुत शॉर्ट में देखना चाहते हैं तो इस पीपीटी में जो कंटेक्स्ट लिखा है उसको पढ़ लीजिए। बार बार मैं एक ही चीज़ को अब क्या एक्सप्लेन करूं, बहुत डिटेल में यहाँ पे ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। जनरल स्टडीज पेपर 2 में गवर्नमेंटल इंटरवेंशंस और जनरल स्टडीज पेपर 1 में Indian heritage and culture, specifically Indian heritage and culture में इंपॉर्टेंट हो जाता है Kanwar Yatra. आपसे प्रीलिम्स और यूपीएससी मेंस दोनों में से सवाल बन सकता है, और जो आपके पीसीएस और एसएससी टाइप के एग्जाम होते हैं वन लाइनर के, वहां पे तो डेफिनेटली बन सकता है। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन जरूर दबा दें अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया है। इस चैनल को अपने दोस्तों को, अपने फ्रेंड्स को, जो साथ में तैयारी करने वाले लोग हैं उनको रिकमेंड नहीं किया तो डेफिनेटली रिकमेंड कीजिए। टेलीग्राम पे आप फॉलो कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है। इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप अपने सवाल पूछ सकते हैं। मेरे को जब भी सही लगेगा, अगर मुझे कोई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगेगा, मैं डेफिनेटली उस पर आंसर करूंगा। अभी तो क्या फिलहाल मैं उतना नहीं कर पा रहा हूँ, रीजन बीइंग कि प्रीलिम्स का पेपर आने वाला है, तो वहाँ पे मैं थोड़ा बिजी हूँ, बट आगे आने वाले समय में और क्वेश्चंस की जो मैं फ्रीक्वेंसी है टेकअप करने की उसको बढ़ाऊंगा। साथ साथ Harshit Dwivedi dot com website पे डेली की बेसिस पे Current Affairs का जिस्ट, एडिटोरियल का gist, one liner Current Affairs का जिस्ट अपलोड हो जाता है। देखिए डेली Current Affairs जो कंपाइलेशन होता है थोड़ा एनालिटिकल होता है, तो आर्टिकल्स थोड़ा डिटेल्ड होते हैं, और वन लाइनर जो Current Affairs होता है उसमें वन लाइनर टाइप के आर्टिकल होते हैं, वो उतना एनालिटिकल नहीं होता, but information PCS SSC type एग्जामों के लिए फ्लैक्चुअल वहाँ बहुत ही होती है। तो ये तीन आर्टिकल्स डेली बेसिस पे अपलोड होते हैं, हिंदू एडिटोरियल जिस्ट, आपका डेली कंपाइलेशन और वन लाइनर Current Affairs, इनको जरूर देख लिया करिए। हिंदू एडिटोरियल वाला जो आर्टिकल है वो संडे को नहीं अपलोड होता, क्योंकि संडे को एडिटोरियल आता नहीं और मेरी एडिटोरियल की वीडियो भी नहीं आती, दैट्स वाई. तो एडिटोरियल आपको मंडे टू सैटरडे मिलेगा। नेक्स्ट आर्टिकल चलते हैं, concerns remain over the anti TRAFFICKING bill. तो अभी कुछ दिन पहले ही the TRAFFICKING IN PERSONS PREVENTION CARE AND REHABILITATION BILL 2021 को इंट्रोड्यूस किया गया है और इसको टेबल किया जाएगा in the upcoming monsoon session of the parliament. अब ये जो TRAFFICKING IN PERSONS PREVENTION CARE AND REHABILITATION BILL, इसमें काफी अच्छी अच्छी चीजें दे रखी हैं। तो बहुत सारे anti human trafficking organisations, lawyers और रिसर्चर्स ने इसको मतलब तारीफ भी की है इसकी। इसमें भाई आप कह सकते हो TRAFFICKING को प्रिवेंट करने के और काउंटर करने के काफी पोटेंट मेजर्स हैं, वुमेन और चिल्ड्रन को केयर, प्रोटेक्शन और रिहेबिलिटेशन देने के मेजर्स हैं, और एक सपोर्टिव लीगल, इकोनॉमिक और सोशल एनवायरनमेंट बनाने की बात है, और ऑफेंडर्स को प्रोसिक्यूट किया जाए इस बात की भी बात की गई। लेकिन एक प्रॉब्लम है यहाँ पे, कुछ पर्टिकुलर पॉइंट्स के बेसिस पे इस एंटी TRAFFICKING BILL को क्रिटिसाइज किया जा रहा है। उसमें जो सबसे पोटेंट पॉइंट है इस ड्राफ्ट TRAFFICKING BILL का वो ये है कि भाई National Investigation Agency को यहाँ पे कोऑर्डिनेटिंग एजेंसी बनाया गया है। मतलब इस एंटी TRAFFICKING BILL के अंदर, the TRAFFICKING IN PERSONS PREVENTION CARE AND REHABILITATION BILL 2021 के अंदर जो आपकी नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग और कोऑर्डिनेटिंग एजेंसी होगी ना, वो National Investigation Agency होगी। भाई National Investigation Agency की अगर आप बात करो ना, तो पिछले कुछ सालों में National Investigation Agency की जो औकात है, जो वैल्यू है, जो स्टैचर है, वो बहुत बढ़ गया। खासकर जो मुंबई अटैक्स हुए थे, जब यहाँ पे ताजमहल होटल और आपका जो आसपास ताज होटल सॉरी, और जिसके आसपास की जगहें थी वहां पे लियोपोल्ड कैफे, वहां पे गोलियां वगैरह चलाई गई थी। उसके बाद ही ये National Investigation Agency बनाई गई। उसके बाद से एकदम से हमने ये देखा है कि National Investigation Agency का जो एम्बिट है वो बहुत ज्यादा हो गया है। तो टेररिज्म से रिलेटेड केसेस ये देखते ही हैं, अनलॉफुल एक्टिविटीज से prevention, unlawful activities prevention act वाले केसेस भी ये लोग देखते हैं, ओके, मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस, और अब तो भाई यहाँ पे एंटी TRAFFICKING के केसेस, और NIA इतना ज्यादा फेमस हो गया है इंडिया के अंदर कि अगर आप पिक्चरें देखोगे, ओके, जैसे फॉर एग्जांपल अभी ये फैमिली मैन आया था, उसमें भी NIA दिखाया जा रहा है। साउथ की बहुत सी मूवीज हैं, जैसे कि एक साउथ की मूवी है नागार्जुन की वाइल्ड डॉग, उसमें NIA को दिखाया जा रहा है। तो NIA को पॉपुलर कल्चर में भी आज की डेट में बहुत ज्यादा डिस्प्ले किया जाता है। कल की डेट में आप आईपीएस वगैरह बनते हो तो हो सकता है आपको NIA में भी डेप्यूटेशन मिले। NIA के बारे में मैंने एक अलग से वीडियो भी बनाई है, इनफैक्ट एक नहीं तीन वीडियो बनाई है। लक्ष्मीकांत में दो वीडियो बनाई है, वी टू वन टू और वी टू वन थ्री, दो सौ बारह और दो सौ तेरहवीं वीडियो जो है आपकी लक्ष्मीकांत की, वो National Investigation Agency की है। उसके साथ साथ powers and functions of National Investigation Agency कि भाई National Investigation Agency India में क्यों बनाई गई जब already research and analysis wing और इंटेलिजेंस ब्यूरो इंडिया में एग्जिस्ट करता था, इसके ऊपर ही मैंने वीडियो बना रखी। मैं तीनों वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, तो आप कम से कम ये वाली वीडियो तो देख ही लीजिए जाके, why NIA despite RAW and IB. Laxmikanth वाली सीरीज अगर आपने देखी तो उसमें तो National Investigation Agency वाली वीडियो आप देख ही लोगे। तो अब बोला यह जा रहा है कि भाई ड्राफ्ट एंटी TRAFFICKING BILL के अंदर National Investigation Agency को इन्वेस्टिगेशन, प्रोसिक्यूशन और कोऑर्डिनेशन की ताकत दी जा रही है। अब इसके ऊपर बहुत से लोग सवाल उठा रहे हैं कि भाई ये किस हद तक सही है। Got it. अब खास बात यहां पे यह है कि कुछ अच्छे पॉइंट्स इस बिल में, यहां पे TRAFFICKING को सेक्स वर्क के साथ कन्फ्लेट नहीं किया गया है। पहले क्या होता था, सेक्स वर्क को TRAFFICKING को कन्फ्लेट कर दिया जाता था। कन्फ्लेट मतलब इंटरमिंगल कर दिया जाता था, मिला दिया जाता था। तो मतलब कि अगर TRAFFICKING हो रही है तो उसको कैसे समझा जाएगा कि भाई लड़कियों को पकड़ा जा रहा है और जाके उनको जबरदस्ती प्रोस्टिट्यूशन के काम में लगाया जा रहा है। अगर सेक्स वर्कर्स कहीं पकड़ी गई हैं तो हो सकता है कि उनको ट्रैफिक करके यहाँ पे लाया गया हो और सेक्स वर्क में लगा दिया गया हो। ये जो पॉइंट है वो बिल्कुल सही है, लेकिन एक्चुअली में यहाँ पे बताने की कोशिश ये की जा रही है इस नए बिल में कि TRAFFICKING का एम्बिट बहुत बड़ा है, सिर्फ सेक्स वर्क के साथ TRAFFICKING एसोसिएटेड नहीं है। फॉर एग्जाम्पल आप देखोगे कुछ ऑर्गेनाइज्ड रैकेट्स चलते हैं नेपाल से, बिहार से, यूपी से। क्या होता है कि छोटी-छोटी लड़कियों को पकड़ा जाता है और उनको बड़े शहरों में आके घरों में काम पे लगा दिया जाता है एज अ मेड। तो कोई सेक्स वर्क नहीं है वहां पे, उनका फिजिकल एक्सप्लॉयटेशन नहीं हो रहा है, बट एक छोटे बच्चे को आप किसी के घर में जाके एज अ मेड लगा दे रहे हो, उसके घर में झाड़ू पोछा बर्तन खाना बनाना इस टाइप का काम वो कर रही है और थोड़ा बहुत पैसा उसके घर वालों को महीने के बेसिस पे भेज दिया जा रहा है। तो डेफिनेटली ये सेक्स वर्क तो नहीं है, बट ये किसी भी तरीके से सही भी नहीं है। तो ये भी एक प्रकार की TRAFFICKING है। तो TRAFFICKING के एम्बिट को यहां पे काफी बड़ा किया गया है, उसको सिर्फ सेक्स वर्क के साथ नहीं जोड़ा गया है। ये एक बड़ी अच्छी चीज है यहाँ पे, ठीक है। अब एक और बात यहाँ पे अच्छी हुई है इस बिल में कि भाई देखिए कंपनसेशन और रिहेबिलिटेशन किसी एक पर्टिकुलर पर्सन को दिया जाएगा, ये बात तय है। क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स, देखिए सीधी बात है, अगर TRAFFICKING हुई है तो कुछ लोगों के ऊपर इल्जाम लगा होगा, अब उनके ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स चलेंगी। क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स में क्या निकल के आएगा इसका वेट किए बिना जिस पर्टिकुलर पर्सन को रेस्क्यू किया गया है उसको रिहेबिलिटेट और कंपनसेट तुरंत किया जाएगा, ठीक है।
लेकिन ये जो NIA जो नोडल एजेंसी बनाई गई है, फर्स्ट ऑफ ऑल NIA की एक्सपर्टीज क्या है इस इलाके में, इस पर्टिकुलर Jurisdiction में, डोमेन में, इसके ऊपर सवाल उठाए जा रहे हैं। फिर NIA जो इंडिया के बाकी जगहों पे anti human trafficking units deploy की गई हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, स्टेट लेवल पे, उनके साथ कैसे कोऑर्डिनेट करेंगे, इस कोऑर्डिनेशन के अंदर अपर हैंड किसके पास रहेगा, NIA के पास रहेगा या फिर ये एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट्स के पास रहेगा। ये जो AHTU बनाए गए हैं ये भी तो काम कर रहे हैं ग्राउंड लेवल पे TRAFFICKING को रोकने के लिए। तो अभी NIA का ऑफिशियल आ रहा है, फिर AHTU के ऑफिशियल है, फिर ये NIA का ऑफिसर AHTU से बोलेगा कि हम बड़े हैं, हम अपने डोमिनेंट तरीके से काम करेंगे, लेकिन एक्सपर्टीज अभी के लिए AHTU वालों के पास है। तो बेसिकली ये AHTU और NIA इस डोमेन में कैसे एक दूसरे के साथ सिंक्रोनाइज करके, कोऑर्डिनेट करके काम करेंगे, ये भी यहाँ पे एक बड़ा सवाल बनता है। Got it? अब मैं आपको बता दूं, AHTU के अंदर भी आपको as a IPS officer posting मिल सकती है, आपको NIA के अंदर भी as an IPS officer posting मिल सकती है, बट डिपार्टमेंट अलग हो जाते हैं और इंटर डिपार्टमेंटल राइवलरीज बड़ी नॉर्मल बात है। कहीं पे भी Jurisdiction की बात होती है ना, तो ये डिपार्टमेंट बोलता है भाई हम यहाँ पे काम करेंगे, दूसरा बोलता है हम यहाँ पे काम करेंगे। तो NIA यहाँ पे एक बाप का जैसा ऑर्गेनाइजेशन बन के आ जाता है। तो इस बात के ऊपर कंसर्न दिखाया जा रहा है कि कहीं इन AHTU की वैल्यूज कम तो नहीं हो जाएगी NIA के पिक्चर में आने से। फिर इस बिल में एक और प्रॉब्लम बताई जा रही है, भाई कम्युनिटी बेस्ड रिहैबिलिटेशन का यहाँ पे एब्सेंस दिखाया जाता है। सोसाइटी में इस पर्टिकुलर बच्चों का या फिर जो भी विक्टिम्स हैं जिनको रेस्क्यू किया गया उनका रिहैबिलिटेशन कैसे होगा इसके बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है। फंड्स रिहैबिलिटेशन के रिस्पेक्ट में कैसे आएंगे, कितने टाइम फ्रेम में आएंगे, इसके बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है। रेस्क्यू प्रोटोकॉल यहाँ पे नहीं रखा गया है। अब आप बोलोगे कि ये रेस्क्यू प्रोटोकॉल क्या होता है। देखिए कई बार क्या होता है, कई लड़कियों को, आदमियों को, बच्चियों को आप कह सकते हो कि ट्रैफिक करके कहीं ले जाया जाता है काम पे लगाने के लिए, किसी भी चीज के लिए। अभी उस केस में कई बार ऐसा होता है कि रेस्क्यू प्रोटोकॉल के चलते बहुत सारी लेडीज को, बहुत सारे विक्टिम्स को बचा लिया जाता है, लेकिन उनमें से कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कि उस बिजनेस में इन्वॉल्व हो चुके होते हैं, उनको वहां से नहीं निकलना है, ठीक है ना। तो बहुत सी ऐसी लेडीज हैं जो कि सेक्स वर्क में, प्रोस्टिट्यूशन में या किसी भी और चीज में इन्वॉल्व हो चुकी हैं, अब वो वहां का पार्ट बन गई हैं, वो वापस नहीं जाना चाहती हैं। वो वापस क्यों नहीं जाना चाहती हैं? तो उसके बहुत से रीजंस हो सकते हैं। हो सकता है कि उनके घर वालों ने ही उनको बेच दिया हो, तो घर जाएंगे तो इनको इज्जत नहीं मिलेगी, या हो सकता है कि यहाँ पे उनका अपना एक इकोसिस्टम बन गया हो जहां पे वो खुश हैं। इसके बहुत सी अलग-अलग वजहें हो सकती हैं। तो रेस्क्यू प्रोटोकॉल के ना होने के चलते उन लोगों को भी रेस्क्यू कर लिया जाएगा जो एक्चुअली में रेस्क्यू होना ही नहीं चाहते हैं। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो कि इस एंटी TRAFFICKING BILL में मिसिंग है। बट चूंकि ये ड्राफ्ट है तो इस ड्राफ्ट में प्रॉपर अमेंडमेंट्स होंगे। अभी जनता का भी यहाँ पे आप कह सकते हो कि इनपुट आएगा, और जब भी ये पार्लियामेंट में जाएगा तो पार्लियामेंट में अगर किसी कमेटी को रिकमेंड हुआ कर किया जाता है तो अप्रोप्रिएट अमेंडमेंट्स भी इसमें हो सकते हैं।
जनरल स्टडीज पेपर वन में issues related to children, issues related to women और ह्यूमन रिसोर्स में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं Supreme Court to implement system for safe digital transmission of bail orders. इस पर्टिकुलर न्यूज को समझने के लिए आपको एक और न्यूज देखनी पड़ेगी जो कि मैंने 12 जुलाई 2021 को बनाई थी। Supreme Court ने कुछ कन्विक्ट्स को बेल की परमिशन दी थी। एक्चुअली में ये लोग जब नाबालिग थे, 18 साल से कम थे, तो इन्होंने कुछ क्राइम किए थे और सीरियस क्राइम थे, मर्डर जैसे क्राइम्स थे, इनको जेल में बंद कर दिया गया था। जबकि उस समय पे जो उनकी एज थी उस हिसाब से उनको सजा नहीं मिलनी चाहिए थी, मैक्सिमम तीन साल की सजा मिलनी चाहिए थी, वो भी एक रिहेबिलिटेटिव होम में। तो लॉ ना पता होने के कारण बहुत लंबे समय तक ये लोग जेल में बंद हैं। तो ऐसे कुछ लोगों को यहाँ पे Supreme Court ने बेल दे दी थी। अब ये लोग बंद थे एक जेल में Uttar Pradesh में। Uttar Pradesh में जब इनको छोड़ने की बात की गई तो Uttar Pradesh की जो जेल अथॉरिटी का सुपरिटेंडेंट था उसने क्या बोला कि जब तक हमारे पास Supreme Court द्वारा साइंड और ऑथेंटिकेटेड डॉक्यूमेंट, उसकी फिजिकल कॉपी हमारे पास नहीं पहुंच जाती, तब तक हम इन कैदियों को नहीं छोड़ सकते। उनका यह कहना था कि भाई देखिए, हम इन कैदियों को छोड़ेंगे, Supreme Court का आदेश तो मानना ही है, बट Supreme Court की ऑथेंटिकेटेड ऑर्डर कॉपी हमारे हाथ में आनी चाहिए, केवल मीडिया रिपोर्ट के आधार पर हम नहीं छोड़ सकते। तो काफी क्रिटिसाइज किया गया था इस बात पे लेके जेल अथॉरिटीज को। ये 12 जुलाई 2021 की न्यूज है, तो अगर आपने 12 जुलाई 2021 का Current Affairs नहीं देखा हो तो आप जाके देख लो। तो जब ये न्यूज बाहर निकल के आई तो यहाँ पे क्या नाम से ये जो आ, मतलब Supreme Court है, Supreme Court ने इस न्यूज का सुमोटो कॉग्निजेंस लिया। देखिए द टॉप कोर्ट, 12 जुलाई की न्यूज है, 13 जुलाई को Supreme Court ने सुमोटो कॉग्निजेंस लिया of delay on the part of Uttar Pradesh authorities in releasing 13 prisoners who was granted bail by on 8 July. 8 जुलाई के उन 13 प्रिजनर्स को बेल ग्रांट की गई, ठीक है। 12 जुलाई को जेल अथॉरिटीज ने क्या बोला, 12-11 जुलाई के लगभग कि भाई हम इसलिए नहीं छोड़ सकते क्योंकि हमारे पास Supreme Court की ऑथेंटिकेटेड कॉपी नहीं है, जैसे ही ऑथेंटिकेटेड कॉपी स्पीड पोस्ट से आ जाएगी हम छोड़ देंगे। यहां पे जब Supreme Court को बात पता चली, इन्होंने सुमोटो कॉग्निजेंस लिया और इस चीज को रिजॉल्व करने के लिए एक बेंच बनाई गई Supreme Court की, जिसको हेड कर रहे थे chief justice N V Ramana. और इन्होंने क्या किया रमना साहब ने कि इन्होंने टॉप जो मतलब जो Supreme Court है उसके जो सेक्रेटरी जनरल है, हर Supreme Court का एक सेक्रेटरी जनरल होता है, जो भी क्लरिकल टाइप के काम होते हैं, कागजी टाइप के काम होते हैं, उसको देखने की जिम्मेदारी होती है सेक्रेटरी जनरल की। तो एपेक्स कोर्ट ने सेक्रेटरी जनरल को ये डायरेक्शन दी कि तुम एक स्कीम का प्रपोजल दो, एक स्कीम का प्रपोजल सबमिट करो और उस प्रपोजल में आप इस बात के बारे में कुछ प्रपोज करिए कि भाई कैसे सेफ डिजिटल ट्रांसमिशन किया जाए bail orders का जेल को। मतलब कि अगर Supreme Court ने किसी पर्टिकुलर पर्सन को बेल ग्रांट की, या मान लो हाई कोर्ट ने किसी पर्टिकुलर पर्सन को बेल ग्रांट की, तो ये bail orders digitally jail authority के पास पहुंच जाएं, फिजिकली साइंड कॉपी भेजने की जरूरत नहीं है।
एक्चुअली में ये जो UP की जेल अथॉरिटीज हैं, इनका क्या बोलना है? इनका ये बोलना है ऑथेंटिकेटेड कॉपी। अब ये देखिए, अगर Supreme Court बोल देता है कि हमारी ऑथेंटिकेटेड कॉपी जरूरी नहीं कि हमारी फिजिकल कॉपी हो, हमारी ऑथेंटिकेटेड कॉपी अगर हम आपको एक ऑनलाइन पोर्टल में भेज देते हैं तो भी आप उसको मान सकते हो। और ऐसा नहीं है कि यहाँ पे केवल UP की जेल अथॉरिटीज की गलती है, आज की डेट में भी अगर हाई कोर्ट और Supreme Court में केस चल रहा है और रिस्पोंडेंट को अपना रिप्लाई फाइल करना है तो रिस्पोंडेंट ओरिजिनल अटेस्टेड कॉपी से ही अपना रिप्लाई फाइल कर सकता है। तो मान लीजिए मैं रिस्पोंडेंट हूं, मेरे बिहार पे वकील Supreme Court में दिल्ली में लड़ रहा है, तो मैं अगर अपना रिप्लाई फाइल कर रहा हूं और उसके ऊपर साइन कर रहा हूं और उसको स्कैन करके भेज रहा हूं, वो कॉपी नहीं चलेगी Supreme Court में या हाई कोर्ट में। वहां पे चलती है physically originally signed copies, originally signed and attested copies. तो जब Supreme Court ओरिजिनली साइंड और अटेस्टेड कॉपीज मांगता है तो जेल अथॉरिटी भी मांगने लगी। तो यहां पे Supreme Court ने क्या बोला कि भाई अब हम bail orders को सेफली ट्रांजिट करेंगे टू द जेल्स, इसके लिए एक ऑनलाइन पोर्टल बनाना पड़ेगा और इस ऑनलाइन पोर्टल को बनाने के लिए secretary general of the Supreme Court को डायरेक्शंस दिए एनवी रमना साहब ने। इसके लिए सीनियर एडवोकेट दुष्यंत देव साहब को एमिकस क्यूरी अपॉइंट किया गया। क्या आप बोलोगे एमिकस क्यूरी का क्या कंसेप्ट है? तो एमिकस क्यूरी एक लीगल लैटिन फ्रेज है जिसको आप फ्रेंड ऑफ द कोर्ट कहते हो। यहाँ पे एमिकस क्यूरी एक ऐसा पर्सन होता है जो कि एक इम्पार्शियल एडवाइजर होता है, वॉलेंट्री एडवाइजर होता है, जो कि कुछ पर्टिकुलर इश्यूज पे Supreme Court को अपनी राय देता है। कैसी राय? कि साहब अगर इस पर्टिकुलर केस में ये किया जाए तो ऐसे इसमें एफिशिएंसी बढ़ाई जा सकती है। तो आप कह सकते हो एक इंडिपेंडेंट पर्सन जिसका उस केस से कोई लेना देना नहीं है, बट उस केस में जो भी पॉजिटिव पॉइंट्स हैं उनके इंप्लीमेंटेशन में एक न्यूट्रल और एफिशिएंट राय देने वाले इंसान को आप एमिकस क्यूरी कह सकते हो। तो दुष्यंत देव साहब को यहाँ पे एमिकस क्यूरी अपॉइंट किया गया है। तो मतलब अब इस safe digital transmission of bail orders to jail scheme के इंप्लीमेंटेशन के लिए यहाँ पे दुष्यंत देव साहब भी प्रोएक्टिव लेवल पे इन्वॉल्व होंगे। यहाँ पे एमिकस क्यूरी के बारे में और जानकारी भी लिख सकते रखी है, आप चाहो तो पढ़ सकते हो। जनरल स्टडीज पेपर टू में फंक्शनिंग ऑफ द जुडिशरी में न्यूज आपको काम आएगी। फिर अगली न्यूज बहुत छोटी सी न्यूज है, high court of Jammu and Kashmir and Ladakh. देखिए Jammu and Kashmir की हाई कोर्ट और लद्दाख की हाई कोर्ट का नाम बदल गया। पहले नाम क्या था? Common high court of union territory of Jammu and Kashmir and union territory of Ladakh. अब आप बोलोगे कि ये नाम भाई कैसे आया? तो देखिए Jammu and Kashmir reorganisation act आया 2019 का। इस Jammu and Kashmir reorganisation act 2019 ने जो अर्स्टवाइल Jammu and Kashmir का स्टेट था उसको दो भागों में तोड़ दिया। एक भाग था union territory of Jammu and Kashmir और एक भाग था union territory of Ladakh. Okay, और इसी ऑर्डर में, इसी रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में ये बोला गया कि भाई जो high court of Jammu and Kashmir थी उसको क्या नाम दिया गया? उसको नाम दिया गया common high court for the union territory of Jammu and Kashmir and union territory of Ladakh. अब ये 2019 की बात बता रहा हूं मैं आपको। तो 2019 में ये जो Jammu and Kashmir reorganisation act था 2019 का, इसके चलते Jammu and Kashmir स्टेट को दो यूनियन टेरिटरीज में तोड़ दिया गया और जो इनकी हाई कोर्ट थी उसको नाम दिया गया common high court for the union territory of Jammu and Kashmir and the union territory of Ladakh. अब इस पर्टिकुलर नाम को फिर से बदल दिया गया। ये जो common high court for the union territory of Jammu and Kashmir and union territory of Ladakh नाम दिया गया था 2019 में, अब इस नाम को बदल दिया गया है high court of Jammu and Kashmir and Ladakh. Simple, high court of Jammu and Kashmir and Ladakh. और ये जो high court of Jammu and Kashmir Ladakh नाम रखा गया है, इसके ऑर्डर पे किसने साइन किया है? तो भैया प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद साहब ने साइन किया है। और इस ऑर्डर का नाम क्या है? तो Jammu and Kashmir reorganisation removal of difficulties order 2021। ठीक है, ऑर्डर को नोटिफाई किया दिया है department of justice in the law ministry ने। तो बहुत छोटी सी न्यूज है, ज्यादा कुछ इसमें है नहीं। अब ये जो हाई कोर्ट है Jammu and Kashmir का, स्टैब्लिश कब किया गया था? तो स्टैब्लिश किया गया था ट्वेंटी सिक्स ऑफ मार्च 1928 को, जब महाराजा ऑफ Jammu and Kashmir ने एक लेटर पेटेंट इशू किया और उसके चलते हाई कोर्ट बनाने की बात की। इसमें जो सैंक्शन स्ट्रेंथ है 17 जज हैं, जिसमें से 13 परमानेंट जज हैं और 4 एडिशनल जज हैं। अभी के लिए जस्टिस पंकज मित्तल इसके चीफ जस्टिस हैं। 4 जनवरी 2021 से जस्टिस पंकज मित्तल इसके चीफ जस्टिस हैं Jammu and Kashmir के हाई कोर्ट के। आप इसको बोला जा रहा है high court of Jammu and Kashmir and Ladakh. General studies paper 2 में structure and functioning of the judiciary में ये न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है US Navy hands over MH sixty R multi role helicopters to India. तो भाई यूएस और डिफेंस, इंडिया और यूएस के डिफेंस रिलेशंस को और स्ट्रांग करते हुए जो US Navy है उसने पहले दो M H sixty R multi role helicopters Indian navy को हैंड ओवर कर दिए, ताकि इंडियन नेवी रीजनल थ्रेट्स को प्रॉपरली टैकल कर सके और अपने होमलैंड डिफेंस को स्ट्रेंथन कर सके। एक्चुअली में टोटल यहाँ पे जो M H sixty R helicopters हैं, जिसको लॉकहीड मार्टिन नाम की कंपनी ने बनाया है यूएस में, लॉकहीड मार्टिन काफी फेमस है, बहुत सारे डिफेंस प्रोडक्ट्स ये बनाते हैं। तो ये जो हेलीकॉप्टर्स हैं M H sixty R multi role helicopters M R H, जिसको इंडियन नेवी को दिया जा रहा है। एक्चुअली में इंडियन नेवी ने यहाँ पे 24 हेलीकॉप्टर्स खरीदे हैं और इसके लिए टोटल इंडियन नेवी 2.4 बिलियन डॉलर दे रही है। तो पैसा भी पेमेंट हमने किया है। और अभी एक सेरेमनी हुई थी और इस सेरेमनी में दो हेलीकॉप्टर्स हैंड ओवर कर दिए गए इंडिया को। ये सेरेमनी हुई है at the naval air station North Island और नास नॉर्थ आइलैंड सैन डिएगो में। Got it. और वहां पे US Navy ने इंडियन नेवी को दो हेलीकॉप्टर्स हैंड ओवर कर दिए। अगर मैं आपको बता दूं तो ऑलरेडी यूएस में जो हमारे नेवी के लोग हैं उनकी ट्रेनिंग चल रही है। Got it.
देखिए यहाँ लिखा हुआ है, the first batch of the Indian crews currently undergoing training in the US. ये अगर एमआरएच आ जाते हैं तो भाई थ्री डायमेंशनल कैपेसिटीज हमारी नेवी की बढ़ जाएंगी। ये एक ऑल वेदर मैरीटाइम हेलीकॉप्टर है, मल्टीपल मिशंस को कंडक्ट कर सकता है, state of the art avionics, मतलब कहने का मतलब ये है इक्विपमेंट्स के मामले में, वेपन्स के मामले में, ओवरऑल इस पर्टिकुलर हेलीकॉप्टर की जो औकात है, जो कैपेबिलिटीज है, वो बहुत ज्यादा है। इंडिया को थ्री डायमेंशनल कैपेसिटीज देता है। थ्री डायमेंशनल कैपेबिलिटी का मतलब है कि इंडिया अब एंटी सरफेस और एंटी सबमरीन वॉरफेयर मिशंस भी कर सकता है। तो क्या होता है कि पहले ये जो हेलीकॉप्टर्स थे, वैसे तो समुंदर के ऊपर उड़ते थे, समुंदर के ऊपर उड़ के ये लोग रेस्क्यू ऑपरेशंस करते थे, लेकिन समुंदर के ऊपर उड़ के सबमरीन्स को ट्रैक करके उनको मारने का प्रोसेस भी ये हेलीकॉप्टर्स कर सकता है। मतलब इन हेलीकॉप्टर्स में कुछ ऐसे वेपन्स, कुछ ऐसी मिसाइलें लगी हुई होंगी जिनको दाग के समुंदर के नीचे चल रही सबमरीन को भी न्यूट्रलाइज किया जा सकता है। इतने कैपेबल हेलीकॉप्टर्स हैं ये। Plus vertical replenishment, search, rescue, communication relay, इस प्रकार की चीजें तो ये हेलीकॉप्टर करेगा ही। तो रीजनल थ्रेट्स और होमलैंड डिफेंस के लिए ये पर्टिकुलर हेलीकॉप्टर्स इंडिया के बहुत काम आएंगे। इंडिया यूएस के डिफेंस ट्रेड की बात की जाए तो 18 बिलियन डॉलर्स तक का इंडिया यूएस का डिफेंस ट्रेड पहुंच चुका है। यूएस अगर आप देखो तो रशिया के बाद दूसरे नंबर पे सबसे बड़ा डिफेंस और आर्म्स का सप्लायर है इंडिया को। इंडिया ने यूएसए से खरीदा है C one thirty Hercules aircraft, P eight Poseidon aircraft, C seventeen Globemaster aircraft, A H sixty four Apache helicopters, C H forty seven Chinook helicopters, M triple seven howitzer guns. इतनी सारी चीजें इंडिया ने यूएस से खरीदी हैं। ऑलरेडी यूएसए इंडिया को यूनिक मेजर डिफेंस पार्टनर का डेजिग्नेशन 2016 में ही दे चुका है और strategic trade authorisation one status 2018 में दे चुका है। ये जो स्ट्रेटेजिक ट्रेड ऑथराइजेशन स्टेटस है ना, ये काफी इंपॉर्टेंट है। अब तक टोटल 37 कंट्रीज को लगभग ये ऑथराइजेशन दिया गया। इंडिया 37th कंट्री थी। तीन एशियन कंट्रीज को ऑथराइजेशन दिया गया है। इंडिया से पहले दो हैं, साउथ कोरिया और जापान। जनरल स्टडीज पेपर टू में इंटरनेशनल रिलेशंस और डिफेंस में ये न्यूज आपको काम आएगी। फिर एक और छोटी सी न्यूज है, Special APEC meeting, इसमें कुछ खास है नहीं। देखिए, एशिया पैसिफिक ट्रेड ग्रुप के तीन लीडर्स, जो बाइडन आपके यूएस के, Vladimir Putin Russia, Xi Jinping China, ये लोग वर्चुअली अभी मिले और वर्चुअली मिलके इन्होंने बोला कि भाई हम लोग ये जो वैक्सीन प्रोडक्शन टेक्नोलॉजीज हैं इस पे म्यूचुअली एग्रीड टर्म्स पे कोऑपरेट करेंगे। क्योंकि ये जो डेल्टा वेरिएंट है कोरोना वायरस का, ये पूरी दुनिया में बहुत तेजी से फैल रहा है, तो इसको रोकने के लिए एक मल्टीलैटरल कोऑपरेशन की जरूरत है। तो इन तीन लीडर्स ने बोला कि भाई मिलके काम करेंगे। मैं आपको बता दूं कि एपेक की मीटिंग होने वाली है नवंबर में। नवंबर की इस एपेक की मीटिंग को लीड करेगा न्यूजीलैंड, और उससे पहले ही न्यूजीलैंड इस समय पे एक अलग से मीटिंग हो रही है, ठीक है ना, उस मीटिंग को भी लीड करने वाला एक कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी मीटिंग है जो कि फॉर्मल मीटिंग के लिए जो बेस है वो तैयार करेगा। ज्यादा वैसे कोई खास इंपॉर्टेंट न्यूज है नहीं यहाँ पे। एपेक के बारे में थोड़ा जान लीजिए। 21 एशिया पैसिफिक इकोनॉमीज का ये ग्रुप है।
इसमें कौन कौन से मेंबर्स आते हैं? तो Brunei, Australia, Chile, China, Canada, आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे नाम। इंडिया अभी के लिए एपेक का मेंबर नहीं है। एपेक का मेंबर होने के लिए आपकी बाउंड्री पैसिफिक ओशन के साथ लगनी चाहिए और इंडिया की बाउंड्री पैसिफिक ओशन के साथ नहीं लगती है। बट इंडिया यहाँ पे ऑब्जर्वर है सिंस नवंबर 2011। एपेक को ऑस्ट्रेलिया ने फाउंड किया था 1989 में। काम क्या है? To encourage growing and prosperous regional economy by trade and investment liberalization and facilitation across the border, reducing cost of cross-border trade, economic and technical cooperation, exchanging best practices on trade and investment, etc. General studies paper two में इंटरनेशनल रिलेशंस और इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। आखिरी न्यूज थोड़ी साइंस एंड टेक से रिलेटेड है। Rare arctic lightning storms north of Alaska. देखिए अभी ये जो साइबेरिया की आइसी आर्कटिक शेल्फ है और जो नॉर्थ ऑफ अलास्का है, वहां पे तीन सक्सेसिव थंडर स्टॉर्म्स देखे गए। और ये जो तीन सक्सेसिव थंडर स्टॉर्म्स देखे गए हैं थोड़ा अनयूजुअल है, क्योंकि आर्कटिक ओशन के ऊपर ज्यादा थंडर स्टॉर्म देखे नहीं जाते हैं। वजह क्या है? क्योंकि आर्कटिक ओशन के ऊपर का जो पानी है, एक्चुअली पानी नहीं, वो बर्फ जमी हुई होती है, और जब बर्फ जमी हुई होती है तो इनफ कन्वेक्टिंग हीट हो ही नहीं। अब आप बोलोगे ये सब क्या बोल रहे हो सर, तो सीधी बात है, देखिए मैंने आपको ज्योग्राफी एनसीईआरटी इलेवेंथ क्लास पढ़ाई है, उसमें मैंने आपको क्या बताया कि देखिए सन की गर्मी पड़ी, पानी गर्म हुआ, पानी गर्म हुआ तो हवा हल्की हुई, हवा ऊपर जाएगी, तो कन्वेक्शन हो रहा है। कन्वेक्शन के थ्रू हवा ठंड मतलब गर्म होके ऊपर के लेयर्स में जा रही है, ऊपर जाके क्लाउड में कन्वर्ट हो रही है, और बहुत जब मैसिव क्लाउड्स बनेंगे तो उसमें थंडर स्टॉर्म्स आ सकते हैं, इलेक्ट्रिकल चार्ज जनरेट हो सकता है। अभी मुंबई में बारिश हो रही है, इंडिया में जब भी बड़ी तगड़ी बारिश होती है इस प्रकार की बिजली बहुत तगड़ी करकती है, बट इस प्रकार के जो थंडर स्टॉर्म्स हैं वो आर्कटिक में नहीं आते हैं, क्योंकि आर्कटिक ओशन में हमेशा बर्फ जमी हुई होती है, तो बहुत ठंडा सा इलाका होता है। अभी इस ठंडे इलाके में जो हवा है वो गर्म होगी ही नहीं, ठंडी रहेगी, तो जब वो गर्म होगी ही नहीं तो वो ऊपर जाएगी नहीं, ठंडी रहेगी तो नीचे बैठी रहेगी। लेकिन अब जब ये थंडर स्टॉर्म आ रहे हैं तो पता क्या चल रहा है कि भाई ये जो समुंदर है ना आर्कटिक का, ये अब आइस नहीं रहा है, ग्लोबल वार्मिंग के चलते ये पानी में कन्वर्ट हो रहा है बहुत जगहों पे, और जब ये पानी में कन्वर्ट हो रहा है तो वो कन्वेक्टिव एयर करंट्स वहां पे बन रहे हैं, जिसके चलते ऊपर क्लाउड फॉर्मेशन हो रहा है और ये थंडर स्टॉर्म्स डेवलप कर रहे हैं। और ये बहुत टेंशन वाली बात है। उसका रीजन ये है कि भाई आगे आने वाले समय में इसके बहुत वेराइड इंपैक्ट्स हैं। क्या वेराइड इंपैक्ट्स हैं? मैंने आपको अपनी एनसीईआरटी ज्योग्राफी की हिस्ट्री में बताया है, मतलब ज्योग्राफी की, मैं आपसे ये बोलूंगा कि मेरी एनसीईआरटी इलेवेंथ क्लास की ज्योग्राफी की प्लेलिस्ट की सारी वीडियोस देख लीजिए। अभी पूरी नहीं हुई, मैं बना रहा हूं, बट देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स मैंने बता रखे हैं। अब मैं कुछ आपको ऐसी चीजें बताने वाला हूं जो आपको समझ में नहीं आएंगी अगर अब तक आपने ज्योग्राफी के बेसिक्स नहीं पढ़े हैं। आपको पता है इक्वेटर पे जो ट्रोपोस्फियर की हाइट होती है वो 15 किलोमीटर तक होती है, और अगर आप पोल पे चले जाओ तो ट्रोपोस्फियर की हाइट होती है आपकी 8 किलोमीटर। मतलब ट्रोपोपाज आपका इक्वेटर पे होगा 15 किलोमीटर ऊपर, पोल के लगभग 8 किलोमीटर। अभी 15 किलोमीटर पत्थर की लकीर नहीं है, वो 14-16 भी हो सकता है। और सिमिलरली पोल पे 8 किलोमीटर पत्थर की लकीर नहीं, वो 7 और 9 भी हो सकता है, थोड़ा ऊपर नीचे होता रहता है वो टेम्परेचर, प्रेशर, गर्मी के हिसाब से, सीजन्स के हिसाब से।
तो कहने का मतलब क्या है, एटमॉस्फेयर बहुत चौड़ा होता है इक्वेटर के ऊपर, ट्रॉपिक्स के ऊपर, और जैसे जैसे आपके लैटिट्यूड बढ़ते जाते हैं, आप और हायर लैटिट्यूड पे जाते जाते हो, एटमॉस्फेयर थोड़ा नीचा होता जाता है, थोड़ा हाइट में कम होता जाता है। अब आर्कटिक के ऊपर जो मतलब आर्कटिक ओशन के ऊपर जो बर्फ जमी हुई है, अगर वो बर्फ हट जाएगी और सिर्फ पानी आ जाएगा तो ये कन्वेक्टिव करंट्स डेवलप होंगे, और इस कन्वेक्टिव करंट्स के चलते जो हवा है वो थोड़ा और ऊपर हाइट पे जा सकती है। तो जो ट्रोपोपॉज 8 किलोमीटर ऊपर बनता है पोल्स पे, वो हो सकता है 8 से 10 किलोमीटर या 11 किलोमीटर पे चला जाए। तो उससे क्लाउड फॉर्मेशन के लिए ज्यादा जगह मिलेगी और तगड़े ऐसे थंडरस्टॉर्म्स डेवलप हो सकते हैं। तो this is actually not a good news from the perspective of environmental enthusiast. और इसकी मेजर वजह क्या है? मेजर वजह यह है कि ये जो इलाका था पहले आर्कटिक ओशन पूरा का पूरा बर्फ से ढका हुआ होता था, अब वो देखिए बर्फ से ढका हुआ नहीं है, ठीक है। अब वहां पे पानी आ गया तो कन्वेक्टिव करंट्स डेवलप हो रहे हैं, उसके चलते यहाँ पे आपको थंडरस्टॉर्म्स देखने को मिले। ये हो गई एक बात। दूसरी बात अगर आप बात करो तो ये जो साइबेरिया का इलाका है, जो रशिया का जो नॉर्दर्न लैटिट्यूड है, इसको आप साइबेरिया बोल सकते हो। सेंट्रल एशिया और रशिया का जो नॉर्दर्न लैटिट्यूड है, आप सेंट्रल एशिया के तो नॉर्थ में देखोगे पूरा का पूरा रशिया नजर आएगा, इतना बड़ा है। तो जो नॉर्दर्न पार्ट है उसको आप बोल सकते हो साइबेरिया, ठीक है। अभी साइबेरिया में बहुत सारे फॉरेस्ट वगैरह हैं, ड्राई इलाका है, वहां पे ज्यादा बारिश नहीं होती है। तो होता क्या है कि जब इस प्रकार के थंडरस्टॉर्म हायर लैटिट्यूड्स पे आते हैं ना, तो ये थंडरस्टॉर्म अगर उन बोरियल फॉरेस्ट तक पहुंच गए, ये जो इलेक्ट्रिक चार्ज अगर उन बोरियल फॉरेस्ट तक पहुंच गए जो कि साइबेरिया में है, तो वो बोरियल फॉरेस्ट जलने लगेंगे। अक्सर कर हमने सुना होगा साइबेरियन फॉरेस्ट फायर्स के बारे में। होता यह है कि भाई देखिए, एक फॉरेस्ट फायर लगती क्यों है? फॉरेस्ट फायर के बेसिक्स अगर आपने मैंने जो पढ़ाए हैं देखे हैं, तो होता यह कि जो पानी होता, अगर पेड़ के अंदर मॉइस्चर है तो वो जल्दी आग नहीं पकड़ेगा, लेकिन अगर पेड़ के अंदर मॉइस्चर नहीं, वो बहुत तेज आग पकड़ लेगा। ये जो वेस्टर्न रीजन है यूएसए का, जहां पे इतनी सारी वाइल्ड फायर सुनते रहते हैं, जो ऑस्ट्रेलिया की बुश फायर्स हैं, ये कब आई थी? ये ड्राई रीजन के दौरान आई हैं। जब रीजन समर्स के दौरान आती है, क्योंकि समर्स में मॉइस्चर की कमी हो जाती है, ड्राई हो जाते हैं पेड़, तो अगर यहाँ पे कोई इलेक्ट्रिक चार्ज आएगा तो ये पेड़ तुरंत जलने लगेंगे। अगर इनके अंदर पानी होगा तो ये जलने को फिर भी रेजिस्ट करेंगे। तो ये जो साइबेरिया के बोरियल फॉरेस्ट हैं, जब इन पे ऊपर थंडरस्टॉर्म पड़ते हैं तो ये जलने लगते हैं। तो ओवरऑल फॉरेस्ट फायर की जो इंस्टेंसेस वो बढ़ जाते हैं। इस फॉरेस्ट फायर से होता क्या है कि एकदम से बहुत सारा स्मोक भी एटमॉस्फेयर में रिलीज होता है, और वो स्मोक भी आप कह सकते हो कि ओवरऑल उस लोकल जियोलॉजी की ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ा देता है। तो ये सारे फैक्टर्स एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड है। मैंने बहुत बेसिक तरीके से चीजें यहाँ पे आपको समझाई। एक बार इस थ्योरी को भी पढ़ लीजिएगा जो मैंने यहाँ पे आपको बताई है। हालांकि ये पूरे पॉइंट्स आपको तब तक समझ में नहीं आएंगे जब तक आपने मेरी 11th क्लास की एनसीईआरटी ज्योग्राफी की किताब की वीडियोस को नहीं देखा है। So thank you for watching friends. General studies paper one में इंपॉर्टेंट जियोफिजिकल फिनोमेना में न्यूज आपको काम आएगी। आज की डेट में इतनी ही Current Affairs की इंपॉर्टेंट न्यूज थी। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा और लाइक और सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो। और बाकी अपने दोस्तों के साथ भी इन वीडियोस को शेयर करें। Good bye.